तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज की वीडियो में हम वाइट रस्ट ऑफ क्रूसीफर को देखने वाले हैं, जो कि ये बहुत ही प्यारा सा डिजीज़ है और बड़ी सुंदर सी फंगी की वजह से फैलता है। और किस फैमिली में फैलता है तो क्रूसीफर फैमिली से बिलोंग करने वाले जो भी मेंबर हैं उन्हीं मेंबर्स के अंदर ये डिजीज़ होता है। और डिजीज़ का बहुत मेन रीज़न जो है वो Albugo Candida होता है। बाकी भारत जीत चुका है, साउथ अफ्रीका से जीत चुका है, ये बात भी आपको जानती रहनी है। उसी की वजह से वीडियो बनाने में थोड़ी देरी हो गई, लेकिन अब चलते हैं अपने टॉपिक। तो देखिए क्या कहता है वाइट रस्ट ऑफ क्रूसीफर, ध्यान से समझिएगा। एल्ब्यूगो और सिस्टोपस, इसे दो नाम से जानते हैं हम, एल्ब्यूगो भी कह सकते हैं, सिस्टोपस भी कह सकते हैं। Albugo Candida या Cystopus candida is found is an obligate parasite on various member of the family Cruciferae and causes great harm to them. देखिए यहाँ पे सीधी सी बात कही जा रही है कि ये जो Albugo Candida है, जिसकी वजह से white rust of crucifer disease होती है, वो एक ऑब्लिगेट पैरासाइट के रूप में फैमिली क्रूसीफेरी के जो वेरियस मेंबर हैं, यानी कि इस फैमिली में जो मेंबर पाए जाते हैं उन्हीं के ऊपर ये पाया जाता है, यानी कि उन्हीं प्लांट्स को ये बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट करता है, प्रभावित करता है, इन्फेक्टेड करता है और इन प्लांट्स में काफ़ी लॉस पहुंचाता है, काफ़ी हानि पहुंचाता है। कौन सी फैमिली से बिलोंग करने वाले प्लांट्स को? तो फैमिली क्रूसीफेरी से बिलोंग करने वाले जो प्लांट्स होते हैं उनमें ही ये डिजीज़ देखने को मिलती है। सबसे ज़्यादा घाटा, सबसे ज़्यादा लॉस उसी फैमिली से बिलोंग करने वाले मेंबर्स को पहुंचाता है। यही सीधी सी बात है। अब मन में क्वेश्चन आएगा कि इस फैमिली यानी कि क्रूसीफेरी से कौन-कौन से, अ, जो आपके प्लांट्स हैं वो बिलोंग करते हैं, तो वो अभी आपको उसका आपका आंसर मिल जाएगा। दूसरी लाइन आपसे प्यार से कह रही है, it has about 25 species which are found in almost all part of the world. यानी कि जो Albugo Candida है इनकी लगभग 25 स्पीसीज पाई जाती हैं जो वर्ल्ड के लगभग सभी पार्ट में जाई जा मतलब पाई जाती हैं। और ये जो डिजीज़ है ना वो भी आपको लगभग वर्ल्ड के सभी जगहों पर यह डिजीज़ देखने को मिलती है जहाँ पे क्रूसीफर फैमिली से बिलोंग करने वाले जो आपके प्लांट्स हैं अगर उनकी खेती की जाती है तो वहाँ पे ये डिजीज़ देखने को मिलती है। चलिए आगे सुनिए। और कैंडिडा, वही Albugo Candida, ए कैंडिडा का मतलब Albugo candida is the most prominent species and it causes white rust disease on plant of various member of the cruciferous mem, uh, family like mustard, cabbage, turnip, radish, etc. बात समझा गई ना कि कौन-कौन उस फैमिली से बिलोंग करता है।
तो mustard, cabbage, turnip, radish etc ये सब के सब आपके क्रूसीफेरस फैमिली से बिलोंग करते हैं। यानी कि यहाँ पे भी कह रहा है कि इनमें से जो Albugo Candida है वो सबसे मेन स्पीसीज है, ठीक है, और सबसे अधिक पाई जाने वाली स्पीसीज है, तथा यह फैमिली क्रूसीफेरी के डिफरेंट मेंबर्स को प्रभावित करती है। कौन-कौन से मेंबर है? सच एज सरसों, गोभी, सलजम, मूली, ये सब के पौधों को वाइट रस्ट ऑफ डिजीज, इन पौधों के ऊपर वाइट रस्ट ऑफ डिजीज को प्रोड्यूस करती हैं, या आप कह सकते हैं इन पौधों को इन्फेक्टेड करती हैं। तो कौन-कौन से पौधे थे वो भी आपको क्लियर हो गए। अब चौथी लाइन देखते हैं वो क्या कह रहा है। Except the root part of the plant, these fungi are found on all other parts. Example में स्टेम, फ्रूट, फ्लावर। ठीक है, यहाँ पे क्या कह रहा है? यहाँ पे ये कह रहा है कि प्लांट के रूट वाले पार्ट को छोड़ के, ठीक है, कह रहा है कि सिर्फ प्लांट का रूट वाला पार्ट छोड़ दीजिए जी, बाकी ये सूट वाले पार्ट के हर एक पार्ट को इफेक्ट करता है। यानी कि जो एरियल पार्ट होता है, जो ज़मीन के ऊपर वाला पार्ट होता है, उस पूरे पार्ट को ये प्रभावित करता है। कौन? ये disease, white rust of crucifer disease सभी को प्रभावित करता है, बस रूट वाले पार्ट को छोड़ के ऊपर वाले सभी पार्ट को, चाहे प्लांट की बात कीजिए, चाहे आप स्टेम की बात कीजिए, चाहे फ्लावर की बात कीजिए, फ्रूट की बात कीजिए, वो सभी को प्रभावित करता है। बस स्टेम को छोड़, मतलब बस रूट को छोड़ दीजिए, क्योंकि रूट भैया मिट्टी के अंदर होता है। बाकी हमने कुछ फिगर दिखाए हैं, कुछ फोटोज़ दिखाई हैं, उन्हें देख के थोड़ा-थोड़ा अंदाज़ा लगा सकते हैं किस तरीके से हर एक पार्ट को प्रभावित कर रहा है। अगली लाइन कह रही है it appears on the leaves and stem of the host in the form of white और क्रीम कलर्ड पोस्टूल्स। ठीक है, अब इसको पोस्टूल्स से अच्छा है कि हम स्पॉट वर्ड यूज करें। पोस्टूल मतलब भी धब्बा के लिए हम यूज कर रहे हैं, स्पॉट मतलब भी धब्बा के लिए। क्या है कि वहाँ पे वाइट या क्रीम कलर जैसे हल्के थोड़े पीले कलर के स्पॉट के रूप में उस प्लांट की लीफ के ऊपर पड़ जाते हैं या उस प्लांट की स्टेम के ऊपर पड़ जाते हैं। यानी कि सीधी सीधी मोटी मोटी भाषा में कहा जाए तो उस प्लांट की पत्तियों के ऊपर, उसके स्टेम के ऊपर हल्के वाइट कलर के या हल्के जो क्रीम कलर के या पीले कलर के आपके धब्बे पड़ जाते हैं उनकी प्लांट की पत्तियों के ऊपर, उनके स्टेम के ऊपर। ये फोटो में भी आपको थोड़ा-थोड़ा क्लियर हो रहा है। ठीक है, हल्के क्रीम कलर के या क्रीम येलो कलर के आपके धब्बे पड़ जाते हैं, स्पॉट्स पड़ जाते हैं। और उसी को यहाँ पे ब्लस्टर भी, ब्लि-, ब्लिस्टर, ब्लिस्टर, फोफले, ब्लिस्टर एक वर्ड है तो ब्लिस्टर पड़ जाते हैं।
बहुत सारे वर्ड है, उसी में से एक वर्ड है पुस्टूल, जो आपको वर्ड मीनिंग क्लियर करेगा। पुस्टूल बोलेंगे तो बिल्कुल वर्ड मीनिंग क्लियर रहेगी। P O S pustule, T U L E, बिल्कुल वर्ड मीनिंग के साथ आपको वो आपकी माइंड के अंदर बना रहेगा। तो यहाँ पे ये वाला इंट्रोडक्शन ख़त्म। अब चलते हैं अपने दूसरी टॉपिक की तरफ। इंट्रोडक्शन ही चलेगा, थोड़ा लंबे समय तक चलेगा। तो टटर पन्ना पलटा जाए, ठीक है, तो पलट दीजिए। हाँ हाँ, पलट रहे हैं, पलट रहे हैं, थोड़ा टाइम दीजिए, ऐसे फ्री में नहीं टाइपिंग हो जाता है। अरे नहीं भैया, माफ़ करिए, ज़रूर ज़रूर टाइम लीजिए। Due to accumulation of many pustules, irregular white patches are found on the leaves. ठीक है, यहाँ पे क्या कह रहा है, यहाँ पे कह रहा है कि मैनी पोस्चूल्स के इकट्ठा होने के कारण, इकट्ठा कलेक्ट होने के कारण लीव्स पर इर्रेगुलर शेप के वाइट पैचेस बन जाते हैं, सफ़ेद सफ़ेद दाग बन जाते हैं, हल्के पीले कलर के दाग बन जाते हैं पत्तियों के ऊपर, तनों के ऊपर वाइट पैचेस बन जाते हैं। देखिए, पोस्चूल्स एक अच्छा वर्ड है दाग धब्बों के लिए, वैसे ही पैचेस के लिए भी अच्छा वर्ड है, मतलब पैचेस भी एक अच्छा वर्ड है। ब्लिस्टर एक फोफलों के लिए अच्छा वर्ड है, लेकिन वो भी आप दाग के संबंध में। स्पॉट भी एक अच्छा वर्ड है। तो आपको जो मन में आएगा, जो सिंपल लगता है कर लीजिए। पोस्चूल्स भी बहुत बुरा नहीं है, ठीक है। तो बात समझ रहे हैं ना क्या कहना चाह रहा, तो हाँ ठीक है, समझ ही गए होंगे। <laughs> आगे चलते हैं, अगली लाइन है, but when these disease take severe form the leaves of the host member become thick and clustered and become small in size and sometime the host plant also become small और ड्वार्फ। डॉर्फ। समझे क्या कहना चाह रहा है, समझे नहीं समझे? अरे का मजाक करते हैं जी, पूरा समझे। सुनिए, कह ही रहा है कि लेकिन जब ये जो डिजीज़ है ना, ये अपना उग्र रूप धारण कर लेती है, सर्व कंडीशन सर्व फॉर्म धारण कर लेती है, अपना विशाल विशाल काय रूप, उग्र रूप या डरावना रूप, जो भी कह लीजिए, जब यह डिजीज़ अपना उग्र रूप धारण कर लेती है तो जो होस्ट मेंबर्स की जो पत्तियाँ हैं ना, वो मोटी और गुच्छेदार होकर बेंड हो जाती हैं, मुड़ जाती हैं, एकदम वहीं गोल गोल घूम जाती हैं, थिक हो जाती हैं, मोटी हो जाती हैं, क्लस्टर्ड मतलब गुच्छेदार होकर वहीं बेंड हो जाती हैं, घूम जाती हैं। और उसका जो शेप है, पत्तियों का शेप, वो भी स्मॉल हो जाता है। और कभी-कभी तो प्लांट का शेप भी स्मॉल हो जाता है, प्लांट ही डॉर्फ रह जाता है, प्लांट पूरी तरीके से इस डिजीज़ की वजह से डेवलप ही नहीं हो पाता है, प्लांट की पत्तियाँ डेवलप नहीं हो पाती है। ये सारी प्रॉब्लम आपका white rust of crucifer disease create कर देती है। तो ना प्लांट ही डेवलप हो ना प्लांट ही फंबल के लिए माफ़ करिएगा, हो ही जाता है, कितना भी कोशिश करें हो जाता है। तो न ही प्लांट ही डेवलप हो पाता है और ना ही प्लांट की पत्तियाँ ही डेवलप हो पाती हैं, सबको प्रभावित कर देता है। क्या है ना कि फंबल एक कंडीशन में होता है जब आपको एक सुटेबल वर्ड को कहने के लिए दो तीन तरीके के वर्ड आपके माइंड में आ रहे हो और आपको सेलेक्ट करना हो कि कौन सा वाला वर्ड बड़ा अच्छा है, तो इसी कंडीशन में फंबल हो जाता है। तो लगे हाथ हमने फंबल का भी एक प्यारा सा डेफिनेशन दे दिया है, तो उसे भी आप कहीं कॉपी में नोट कर सकते हैं। धन्यवाद, धन्यवाद, thank you, thank you. चलिए फिलहाल में हम अपने अगली लाइन पर ध्यान देते हैं। Due to this disease the stem and flower buds become disorganized and the sepals, petals, androecium and gynoecium in the flower swell and become thick and the flower become sterile. Sterile माने कि बाध्य हो जाता है। बाध्य मतलब समझ रहे हैं ना, जैसे लेडी स्टेराइल होती है तो वो इस लायक नहीं होती है कि वो बच्चे पैदा कर सके, उसी तरीके से प्लांट भी स्टेराइल हो जाता है। जैसे भूमि स्टेराइल होती है मतलब अब वो भूमि उपजाऊ नहीं है, ऐसा कुछ, बस वैसी वाली कंडीशन आप समझ गए होंगे। तो जब भूमि यानी कि जो मिट्टी है वो कुछ पैदा करने के लायक नहीं होती है, तो ऐसी जो लैंड होती है, जो ऐसी मिट्टी होती है, सॉइल होती है, हम उसको स्टेराइल सॉइल कहते हैं। बस वही वाली कंडीशन इसमें भी लागू होती है, स्टेराइल। तो बात समझ गए होंगे, स्टेराइल का मतलब बाध्य होता है, बाध्य का मतलब भी आप समझ ही रहे होंगे, वही मैं आपको एक्सप्लेन करके समझाने की कोशिश कर रहा था। अब आते हैं टॉपिक के ऊपर। तो क्या होता है कि इस डिजीज़ के कारण जो स्टेम है और जो फ्लावर बड्स हैं यानी कि जो कलिकाएं हैं, फूल की कलिकाएं, वो अस्त व्यस्त हो जाती हैं, सही नहीं रहती है, उनका शेप बिगड़ने लगता है, अस्त व्यस्त डिसऑर्गेनाइज्ड हो जाती हैं। और फ्लावर में सेपल्स, पेटल्स, एंड्रोसियम, गाइनोसियम फूल कर मोटे हो जाते हैं और आपका फ्लावर स्टेराइल हो जाता है, फ्लावर आपका बिना काम का हो जाता है, बंद हो जाता है, कोई मतलब ही नहीं रहता है। अभी फ्लावर कोई काम का ही नहीं है, अब ये बच्चा पैदा ही नहीं कर सकता, कोई कर्म कांड आगे कर ही ना सकता। ये सारी बातें स्टेराइल होने पे इसके ऊपर फॉलो होती है। चूँकि हम प्लांट वाली कंडीशन में पढ़ रहे हैं तो प्लांट वाली कंडीशन में फूल जब जो स्टेराइल हो गया तो उसका मतलब क्या कि अब इस फूल से फल नहीं बनेगा। यही सीधी सी बात है, यही तो बच्चा पैदा करने वाली बात हो गई ना प्लांट वाली कंडीशन में। बस वही छोटी सी बात थी, काहे लिए आपको परेशान कर रहा। आगे देखिए अगली लाइन यानी कि अगला जो हमारा पैराग्राफ है वो क्या कह रहा है। In this way, the host flower or other parts of the host being infected by fungi is called hypertrophy and the flower is called हाइपरट्रॉफिड फ्लावर। देखिए यहाँ पे कह रहा है कि इस प्रकार जो होस्ट प्लांट के फ्लावर हैं या जो उसके अदर पार्ट हैं वो फंगी के द्वारा इन्फेक्टेड होना हाइपरट्रॉफी कहलाता है, ठीक है। और उसका जो फ्लावर है वो हाइपरट्रॉफिड फ्लावर कहलाता है। यानी कि इस प्रकार जो होस्ट के फ्लावर हैं वो और जो उसके अदर पार्ट्स हैं वो अगर इस फंगी के द्वारा, इस Albugo Candida के द्वारा इन्फेक्टेड होते हैं तो वो क्या कहलाता है, हाइपरट्रॉफी कहलाता है। और जो इनके फ्लावर्स होते हैं, इस प्लांट के जो फ्लावर्स होते हैं वो क्या कहलाते हैं, हाइपरट्रॉफिड फ्लावर कहलाते हैं। यानी कि उनके प्लांट के जो फ्लावर है वो भी तो इन्फेक्टेड हैं, तो वो इन्फेक्टेड फ्लावर हाइपरट्रॉफिड फ्लावर कहलाते हैं। यही छोटी सी बात, यही प्यारी सी बात आपको इतनी बातों में समझाई गई है। उम्मीद करता हूँ आपको काफ़ी कुछ समझ में आया होगा। अब बात बची है Symptoms की। Symptoms हम अभी दो मिनट में बता देंगे, आप चार मिनट में समझ जाएंगे, तुरंत एक्सेप्ट कर लेंगे। बाकी इनके प्यार मोहब्बत की बात हम अगली वीडियो में बताएंगे, क्योंकि वो बातें भी बड़ी है और सीक्रेटली बताएंगे, और थोड़ा प्यार भी ये दो तरीके से करते हैं, एक तरीके से करते तो बता भी देते, जल्दी ख़त्म हो जाता। इन ये सेक्सुअल और Asexual, लैंगिक और अलैंगिक दोनों तरीके से प्यार करते हैं, तो तरीका बड़ा है तो थोड़ा टाइम लगेगा, इसीलिए उसको अगली वीडियो में। इस वीडियो में हम थोड़ा सा इसके Symptoms को भी जान लेते हैं। दो तीन मिनट का काम है, फोटो देख के पहचान लीजिए क्या ही सिम्टम है इसके। लेकिन उससे पहले आप ज़रा ये समझ लीजिए कि जो ये फंगी है, ये जो Albugo Candida है, वो उन प्लांट्स के अंदर इंटर कैसे करता है, कहाँ से इंटर करता है। कहीं ना कहीं से तो उन प्लांट के अंदर इंटर करता होगा ना, तो वो इंटर कैसे करता है ये जानना ज़रूरी है ना। तो आइए समझते हैं कि किस तरीके से ये फंगी क्रूसीफेरस फैमिली के, जो भी आपके क्रूसीफेरस फैमिली के अंतर्गत आने वाले प्लांट्स होते हैं उनके अंदर जाता है। तो फंगी के जूस्पोर्स होस्ट प्लांट में स्टोमेटा के थ्रू, किसके थ्रू, वो जो पत्ती के ऊपर पाया जाने वाला स्टोमेटा है उस स्टोमेटा के थ्रू इंटर करते हैं। तो जो फंगी के बीजाणु होते हैं, जूस्पोर्स होते हैं, जो वो होस्ट प्लांट होता है जहाँ पे वो रहते हैं, उस प्लांट में स्टोमेटा के थ्रू इंटर करते हैं। और जो बीजाणु हैं यानी कि स्पोर्स हैं, उसमें से एक ट्यूबुलर, एक नलिकार, आ, मतलब नली के आकार का आउटग्रोथ बाहर निकलती है और उसी की वजह से वो होस्ट प्लांट के टिश्यू में इंटर करके एक नया माइसीलियम, एक न्यू कवक जाल का फॉर्मेशन करते हैं। तो इस तरीके से इनकी कहानी है कि ये फंगी के अंदर इंटर कैसे करते हैं। अब इसके बाद जरा सा इसका पहले हम स्ट्रक्चर देखेंगे, संरचना देखेंगे, फिर हम इसके Symptoms की बात करेंगे।
तो देखिए स्ट्रक्चर क्या कह रहा है। फंगी कॉल्ड एल्ब्यूगो और Cystopus are obligate parasite. The mycelium of these fungi is intracellular, branched and multinuclear, that is many nuclei are found in it. यानी कि सीधी सी बात है, एल्ब्यूगो या सिस्टोपस नामक फंगी एक पैरासाइट होता है, ऑब्लिगेट पैरासाइट होता है। इस फंगी का जो माइसीलियम होता है, कवक जाल होता है, वो इंट्रासेलुलर होता है, ब्रांच्ड होता है, मल्टी न्यूक्लिएट यानी कि बहुत मतलब बहुकेंद्रकीय होता है, यानी कि उसमें बहुत सारे न्यूक्लियाई प्रेजेंट होते हैं, पाए जाते हैं। वही चीज़ लिखा है, अर्थात इसमें अनेक केंद्रक, अनेक न्यूक्लियाई पाए जाते हैं। बाकी रही बात ऑब्लिगेट पैरासाइट से कंफ्यूजन होने की, तो बिल्कुल कंफ्यूज मत होइएगा। ऑब्लिगेट पैरासाइट यानी कि ऐसे पैरासाइट जो मतलब ऐसा ऑर्गेनिज्म जो अपनी लाइफ साइकिल को बिताने के लिए एक दूसरे होस्ट की ज़रूरत पड़ती है, यानी कि बिना होस्ट के ये अपना जीवन काल कंप्लीट नहीं कर सकता, ठीक है। तो वो ऑब्लिगेट पैरासाइट होता है, वही वाला हाल इसके साथ है, ये बिना किसी होस्ट के अपने जीवन काल को कंप्लीट नहीं कर सकता। होस्ट मरा, ये भी मर गया, कहानी खत्म, टाटा बाय बाय। दूसरी बात, इसमें सेप्टा का अभाव होता है, इसमें सेप्टा नहीं पाया जाता है। It lacks septa, they enter through stomata in the leaves of member of the Cruciferous family, यानी कि इसमें सेप्टा का अभाव होता है और ये जो क्रूसीफेरस फैमिली के मेंबर्स की लीव्स में स्टोमेटा के थ्रू ये इंटर करता है। तो अगर कैसे इंटर करता है वो मैंने आपको पहले ही बता दिया है, स्टोमेटा के थ्रू वो उनमें इंटर कर जाता है। नॉब शेप्ड और tube shaped haustoria emerge from its mycelium which enter the host tissue and suck the food, यानी कि जो इनका माइसीलियम है, इसके माइसीलियम में नली के आकार के नॉब शेप्ड या कह लीजिए ट्यूब शेप्ड के हिस्टोरिया निकलते हैं। क्या निकलते हैं? हिस्टोरिया, चूसकांग निकलते हैं, जो होस्ट टिश्यू में एंटर करके इसी हिस्टोरिया के माध्यम से फूड को एब्जॉर्ब करते हैं, फूड को सक करते हैं, चूसते हैं, फूड को मतलब फूड को, माफ़ कीजिएगा गलती हो जाती है, फूड को सक करते हैं। अगली line, at the time of asexual reproduction many sporangiophores emerge from the mycelium from the top of which many round multinucleate sporangia sporangia develop. यानी कि Asexual रिप्रोडक्शन के समय मैंने आपको बताया था ना कि इसमें दोनों टाइप के रिप्रोडक्शन देखने को मिलते हैं, सेक्सुअल और Asexual दोनों टाइप के। तो Asexual रिप्रोडक्शन के समय जो इसका माइसीलियम होता है उस माइसीलियम से अनेक स्पोरेंजियोफोर निकलते हैं, ठीक है, अनेक बहुत सारे स्पोरेंजियोफोर्स डेवलप होते हैं, निकलते हैं, जिनके टॉप पर राउंड मल्टी न्यूक्लिएट स्पोरेंजिया डेवलप होते हैं। इनके टॉप पे यानी कि इनके शिखर पे ऊपर की तरफ राउंड मल्टी न्यूक्लिएट बहुकेंद्रकीय जो स्पोरेंजिया होते हैं वो डेवलप होते हैं, ठीक है। उम्मीद करता हूँ यहाँ तक चीज़ समझ में आई होंगी। जो रही बात Symptoms की, वो मैं आपको अगली वीडियो में बता दूंगा। छोटा सा टॉपिक है, दो प्रकार से इनके Symptoms देखने को मिलते हैं, एक लोकल एक सिस्टमिक, वो हम अगली वीडियो में बहुत आसानी से क्लियर कर लेंगे। तो ठीक है, आज के बस इतना ही। वीडियो पसंद आएगी तो लाइक से सब्सक्राइब, प्यारा सा कमेंट, टाटा बाय बाय। इसका फिगर नहीं मिल रहा था वरना हम डाल देता कि ये किस तरीके के देखने में होते हैं।